Pakistan ने भारत के छह नागरिकों को ड्रग्स की तस्करी के आरोप में गिरफ्तार कर लिया है। इन पर आरोप है कि ये लोग ड्रग्स की तस्करी में शामिल हैं। Pakistan सेना के जनसंपर्क विभाग आईएसपीआर की ओर से जारी किए गए एक बयान में कहा गया है कि pakistan rangers के अधिकारियों ने 29 जुलाई से 3 अगस्त 2023 के बीच सीमा पार कर आने वाले छह भारतीय नागरिकों को Pakistan सीमा के भीतर पकड़ा है। उनका दावा है कि ये लोग Pakistan में ड्रग्स, हथियार, गोला बारूद तस्करी करने की कोशिश कर रहे थे और इनके खिलाफ कानून के तहत कार्रवाई की जाएगी। इन भारतीय नागरिकों में गुमरेज सिंह, चंदर सिंह, जोगिंदर सिंह और विशाल का संबंध फिरोजपुर से बताया जाता है, जबकि रतनपाल सिंह का संबंध जालंधर से और हरविंदर सिंह लुधियाना से बताए गए हैं। इन भारतीय नागरिकों पर अवैध ढंग से Pakistan में घुसने और अवैध गतिविधियों में शामिल होने का आरोप लगाया गया है। Pakistan में गिरफ्तार युवा फिरोजपुर जिले के गांव कलचा के हैं, जो बाढ़ से प्रभावित है। इस गांव के जोगिंदर सिंह, चंदर सिंह और गुरमेज सिंह नाम के तीन लोग इस समय pakistani rangers की हिरासत में हैं। हाल ही में बीबीसी में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक इनमें से जोगिंदर सिंह और चंदर सिंह के परिवार वालों ने बताया कि ये लोग उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के अलग-अलग शहरों में फसलों की कटाई के लिए जाया करते हैं। जोगिंदर सिंह और चंदर सिंह का संबंध सिख बिरादरी से है, जबकि गुरमेज सिंह का संबंध वाल्मीकि समुदाय से है। जोगिंदर सिंह की पत्नी सरोज ने बताया था कि जोगिंदर ये कहकर घर से गए थे कि वो काम पर जा रहे हैं। उन्होंने बताया कि हमें खबरों से उनकी गिरफ्तारी की जानकारी मिली और हमारा परिवार अब बहुत परेशान है। हम भारत सरकार से अपील करते हैं कि उन्हें वापस भारत की जेल में लाया जाए ताकि कम से कम हम और हमारे बच्चे उनसे मिल सकें। सरोज ने यह भी बताया कि जब जोगिंदर घर से निकले थे तो उन्होंने मुझसे कहा था कि जल्द ही फोन करेंगे, लेकिन हमें कभी कोई फोन कॉल नहीं आई। इसके बाद हमने स्थानीय पुलिस से संपर्क किया और उनकी गुमशुदगी की शिकायत भी दर्ज कराई। उन्होंने दावा किया है कि जोगिंदर सिंह के खिलाफ भारत में कोई एफआईआर दर्ज नहीं है। जोगिंदर, चंदर और गुरमेज एक दूसरे को जानते हैं क्योंकि वो एक साथ काम किया करते थे। उनकी पत्नी का कहना है कि Pakistan में जोगिंदर की गिरफ्तारी की वजह से उनका घर तबाह हो गया है। बाढ़ के कारण इस साल फसलों को पहले से ही काफी नुकसान हुआ है। साथ ही बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं क्योंकि उन्होंने अब तक स्कूल की फीस नहीं दी है। जोगिंदर सिंह के परिवार में उनकी पत्नी और मां के अलावा दो बच्चे भी हैं। जोगिंदर सिंह की तेरह साल की बेटी पिंकी ने बताया कि जब उनके पिता घर से निकले थे तो वो अपने सभी कपड़े साथ ले गए थे। पिंकी का कहना है कि मैं फीस नहीं देने की वजह से स्कूल नहीं जा रही हूँ, क्योंकि मेरे पिता ने मुझसे कहा था कि काम से वापस आने के बाद वो मेरी फीस भर देंगे। मेरे पिता चाहते हैं कि मैं पढ़ूं और मुझे पढ़ाई में बहुत दिलचस्पी है, लेकिन पिता के बिना ये संभव नहीं हो पाएगा। लुधियाना के गांव प्रज्ञान के रहने वाले हरविंदर सिंह 27 जुलाई को अपने दोस्त रतनपाल के साथ अपनी बहन के घर गए थे। उनकी बहन का गांव फिरोजपुर में हुसैनीवाला सीमा के पास है। हरविंदर सिंह बाढ़ की वजह से बहन के घर से सामान निकालने में मदद के लिए गए थे, लेकिन दावा किया जा रहा है कि बाढ़ के पानी की वजह से वो दोनों पानी में बह गए और Pakistan की तरफ चले गए।
बाद में पाकिस्तानी सुरक्षा अधिकारियों ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया। हरविंदर की पत्नी शैलेंद्र कौर और गांव वालों ने जानकारी दी है कि हरविंदर सिंह ने न तो कभी नशा किया है और न ही वो कभी ड्रग्स की बिक्री में शामिल रहे हैं। शैलेंद्र कौर ने भारत सरकार से मांग की है कि हरविंदर सिंह को वापस लाया जाए और वो कहती हैं कि उनके छोटे-छोटे बच्चे हैं और परिवार उनका बेसब्री से इंतजार कर रहा है। उनका कहना है कि उनका परिवार बहुत गरीब है। हरविंदर सिंह यहाँ घर जमाई के तौर पर रहते थे और मेहनत मजदूरी करके अपने परिवार का पालन करते थे। Pakistan द्वारा पकड़े गए रतनपाल की पत्नी सुरजीत कौर का कहना है कि हमारे दो बेटे हैं, एक 11 साल का और एक 8 साल का। दोनों गांव के सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं। मेरे पति दिहाड़ी मजदूरी कर परिवार का गुजारा करते हैं। सुरजीत कौर खुद भी मजदूरी करती हैं और वो कहती हैं कि रतनपाल के जाने के बाद उन्हें केवल एक समय का खाना ही मिल पाता है। वो आगे बताती हैं कि पूरे परिवार में एक ही रोटी कमाने वाला था। दूसरी तरफ रतनपाल की बहन कमलजीत को भी अपने भाई का इंतजार है। इस मामले में पुलिस अभी तक चुप्पी साधे हुए है। पुलिस सूत्रों का कहना है कि फिरोजपुर के ये तीनों लोग कथित तौर पर नशे की तस्करी में शामिल थे। पाकिस्तानी रेंजर्स द्वारा पकड़े गए ये भारतीय क्या वाकई गुनहगार हैं या ये Pakistan की किसी साजिश का शिकार हो रहे हैं? इस विषय में आपको क्या लगता है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji।
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें।